हेलो दोस्तों वालकम टू माई चैनल दोस्तों आज का मेरा टॉपिक शुगर की बिमारी बे है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शुगर की बिमारी पूरी दुनिया में सबसे जादा तेजी से फैली जाने वाली बिमारी है जिसको ठीक करने और कंट्रोल रखने के लिए कई क इसम की अदवियात लोग और ट्रीटमेंट का भी लोग सहारा ले रहे होते हैं लेकिन बावजूद इसके उनको कोई भी रिजर्ट हासिल नहीं हो पाते तो दोस्तो इसलिए शुगर को कंट्रोल रखने के लिए मैं आप लोगों को बहुत ही असरदार मैथट बताऊंगी अपनी आज की इस वीडियो में तो चलते हैं अपने इंग्रीडियन्स की तरफ आप लोग फ्रीज इंग्रीडियन्स को नोड़ डाउन कर लें सबसे पहले जो आपको चीज चाहिए वो है बिंडी बिंडी ना सिफ एक हेल्दी वेजिटेवल है बलके इसका इसका इस्तमाल बहुत सी बिमारियों के लिए भी किया जाता है इसमें बहुत जादा फाइदे माजूद होने के साथ साथ इसको एक सूपर फूड भी माना जाता है जिन में फाइबर, कार्बो, हाइट्रेट, केलशियम, प्रोटीन और आइरन के साथ साथ पोटेशियम और मेगनेशियम जैसे जरूरी नीटरंस भी बिंडी में भरपूर मिकदार में माजूद होते हैं हास दोर पर डाइबर्टीस के पेशेंट्स के लिए बिंडी बहुत ही जादा कामियाद इलाज है इसके अंदर पाया जाने वाला सॉलिबर, फाइबर, होन में गुलुकोस को जजब करने के प्रोसीजर को बहुत ही जादा कम कर देता है जिससे आपका बलर्ड शुगर लेवल नॉर्मलाइज रहता है इसके इलावा ये हमारे निजामे हास्पा को बेहतर बेनाने और क्रेस्टोल को कम करने में भी बहुत जादा फाइदे मन्द है बिन्दी से बनाई गई अगर ड्रिंक को शुगर को कम करने के लिए अगर इस्तमाल किया जाए तो तो ये सबसे जादा असरदार रेमेडी के तौर पर भी काम करती है और सबसे जरूरी बात इसको सही तरह से बनाने का तरीका भी आप लोगों को पता होना चाहिए ताकि इस से कम वक्त में आप लोग बहुत से फाइदे उठा सके अब मैं आपको इसको बनाने का मैथड़ बताती हूँ इसको बनाने के लिए आपने चार से पांच दरम्याने साइस की भिंडिया ले लेनी है अब आपने इनको बहुत थी जादा अच्छी तरह से दो कर आप लोगों ने इसको साफ कर लेना है अब आपने इसको सेंटर से काट कर इसके दो-दो सलाइस बना लेने है इसके बाद आपने एक जार लेना है उसमें आपने आदा लीटर पानी डाल लेना है इसके बाद आपने कटी हुई बिंडियां इसमें डाल कर उसको 12 घंटे तक बिगो कर रखना है अब आपने बिंडियों को पानी से बाहर निकाल कर इस पानी में एक लीमू का रस निचोड कर इसमें एक चमच शहर डाल कर इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तो दोस्तों इस तरह से आपकी ये ड्रिंक त्यार हो जाएगी आपने इस ट्रिंक को सुबहाली पेट पीना है एक गलास इसके इस्तमाल करने से ना सिर्फ आपका बलड शुगर लेवल कंट्रोल रहेगा बलके इस से क्रेस्टोल को कम करने और गुर्दों से मतलिक होने वाली बीमारियों को दूर करने में भी बहुत जादा मदद मिलेगी इसके इसके इलावा ये ड्रिंक आपकी पूरी बॉड़ी को एनरजाइस रखने के लिए बहुत जादा हेलपफुल है अब जो नेक्स्ट इंग्रीडियन्ट है वो है करेला इसको आम तोर पर बिटर मालन के नाम से भी जाना जाता है करेले के अंदर बलड शुगर लेवल को लोईर करने का एफेक्ट बहुत जादा पाया जाता है और ये शुगर को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही कामियाब रेमडीज में से एक है पेंक्रियास में से इंसुलीन की सेक्ट्रीशन को बहतर बनाता है हास दोर पर टाइप वन और टाइप टू दोनों किसम की डायविटीज के लिए इससे पूरे पूरे फाइदे हासल किये जाते है इसके लिए आप लोगों को चाहिए कि आप लोग एक से दो करेले का जूस निकाल ले इससे आदा गलास पानी में मिक्स करकर पी ले और साथ में इसमें एक लीमू का रस भी शामिल कर लें और पीना आपने इसको सुबाहाली पेट ही है इसके इस्तमाल से ना सिर्फ आपकी बाडी में से जहरीले टॉक्सिस बाहर निकलेंगे बलके आपका इम्यून सिस्टम बूस्ट होने के साथ ही बलड शुगर लेवल को नॉर्मलाइस रखने के लिए बहुत ज़ादा मदद मिलेगी अगर आप इन दोनों रेमेडी में से किसी भी एक रेमेडी का मसलसल इस्तमाल करते हैं तो आप लोग बाअसानी से ही शुगर को कम वक्त में मकमल तोर पर कंट्रोल कर सकते हैं और हाई बलड शुगर लेवल से पूरी तरह निजाथ हासल कर सकते हैं इसके इलावा इसे इस्तमाल करने का सबसे बड़ा बेनफिट ये है कि ये आपको शुगर से मुतलिक होने वाली बीमारियों से भी महफूस रखते हैं तो दोस्तों ये थी आज की मेरी रेमिटी, मेरी इंफॉर्मेशन, मेरी टिप, सो मज़ीद वीडियों के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके जल्दी से बल आइकोन के बटन को प्रेस कर दें ताके मज़ीद वीडियों हमारी आप तक जल्द से जल्द पहुंचाई जा सके और आप उससे भरपूर फायदा उठा सके